Ruchira भाग तीन।
Ruchira तृतीयो भागः अष्टमवर्गाय संस्कृतपाठ्यपुस्तकम्। पृष्ठ संख्या पचास।
अष्टमः पाठः। Sansarsagarasya Nayakah. प्रस्तुत पाठ अनुपम मिश्र की कृति आज भी खरे हैं तालाब के संसार सागर के नायक नामक अध्याय से लिया गया है। इसमें विलुप्त होते जा रहे पारंपरिक ज्ञान, कौशल एवं शिल्प के धनी गजधर के संबंध में चर्चा की गई है। पानी के लिए मानव निर्मित तालाब या बावड़ी जैसे निर्माणों को लेखक ने यहाँ संसार सागर के रूप में चित्रित किया है।
पाठ इस प्रकार है। के आसन् ते अज्ञातनामानः? शतशः सहस्रशः तडागाः सहसैव शून्यात् न प्रकटीभूताः। इमे एव तडागाः अत्र संसारसागराः इति। एतेषाम् आयोजनस्य नेपथ्ये निर्मापयितॄणाम् एककं, निर्मातॄणां च दशकम् आसीत्। एतत् एककं दशकं च आहत्य शतकं सहस्रं वा रचयतः स्म। परं विगतेषु द्विशतवर्षेषु नूतनपद्धत्या समाजेन यत्किञ्चित् पठितं, पठितेन तेन समाजेन एककं दशकं सहस्रकं च इत्येतानि शून्ये एव परिवर्तितानि। अस्य नूतनसमाजस्य मनसि इयमपि जिज्ञासा नैव उद्भूता यत् अस्मात् पूर्वम् एतावतः तडागान् के रचयन्ति स्म। एतादृशानि कार्याणि कर्तुं ज्ञानस्य यो नूतनः प्रविधिः विकसितः, तेन प्रविधिनापि पूर्वं सम्पादितम् एतत् कार्यं मापयितुं न केनापि प्रयतितम्। पृष्ठ संख्या इक्यावन। अद्य ये अज्ञातनामानः वर्तन्ते, पुरा ते बहुप्रथिताः आसन्। अशेषे हि देशे तडागाः निर्मीयन्ते स्म। निर्मातारोऽपि अशेषे देशे निवसन्ति स्म।
गजधरः इति सुन्दरः शब्दः तडागनिर्मातॄणां सादरं स्मरणार्थम्। राजस्थानस्य केषुचित् भागेषु शब्दोऽयम् अद्यापि प्रचलति। कः गजधरः? यः गजपरिमाणं धारयति स गजधरः। गजपरिमाणम् एव मापनकार्ये उपयुज्यते। समाजे त्रिहस्तपरिमाणात्मिकीं लौहयष्टिं हस्ते गृहीत्वा चलन्तः गजधराः इदानीं शिल्पिरूपेण नैव समादृताः सन्ति। गजधरः यः समाजस्य गाम्भीर्यं मापयेत् इत्यस्मिन् रूपे परिचितः। गजधराः वास्तुकाराः आसन्। कामं ग्रामीणसमाजो भवतु, नागरसमाजो वा। तस्य नवनिर्माणस्य सुरक्षाप्रबन्धस्य च दायित्वं गजधराः निभालयन्ति स्म। नगरनियोजनात् लघुनिर्माणपर्यन्तं सर्वाणि कार्याणि एतेष्वेव आधृतानि आसन्। ते योजनां प्रस्तुवन्ति स्म, भाविव्ययम् आकलयन्ति स्म, उपकरणभारान् सङ्गृह्णन्ति स्म। प्रतिदाने ते न तद्याचन्ते स्म यद् दातुं तेषां स्वामिनः असमर्थाः भवेयुः। कार्यसमाप्तौ वेतनानि अतिरिच्य गजधरेभ्यः सम्मानमपि प्रदीयते स्म। नमः एतादृशेभ्यः शिल्पिभ्यः। पृष्ठ संख्या बावन।
शब्दार्थाः।
सहसैव। सहसा जमा एव।
अकस्मात या अचानक।
प्रकटीभूताः।
प्रकट हुए अथवा दिखाई दिए।
नेपथ्ये।
पर्दे के पीछे।
तडागाः।
तालाब।
निर्मापयितॄणां।
बनवाने वालों की।
निर्मातॄणाम्।
बनाने वालों की।
एककं
इकाई।
दशकं
दहाई।
शतकं
सैकड़ा।
सहस्रकं।
हजार।
जिज्ञासा
जानने की इच्छा।
उद्भूता।
उत्पन्न हुई या जागृत हुई।
अस्मात् पूर्वं
इससे पहले
मापयितुं
मापने या नापने के लिए
प्रयतितं
प्रयत्न किया।
बहुप्रथिताः।
बहुत प्रसिद्ध,
अशेषे।
संपूर्ण
निर्मीयन्ते स्म।
बनाए जाते थे।
पृष्ठ संख्या तिरेपन। निर्मातारः।
बनाने वाले
गजधरः।
गज, अर्थात लंबाई, चौड़ाई, गहराई, मोटाई मापने की लोहे की छड़ को धारण करने वाला व्यक्ति।
तडागनिर्मातॄणां
तालाब बनाने वालों के
त्रिहस्तपरिमाणात्मिकीं
तीन हाथ के नाप की
लौहयष्टिं
लोहे की छड़,
समादृताः।
आदर को प्राप्त,
गाम्भीर्यं
गहराई,
वास्तुकाराः।
भवन आदि का निर्माण करने वाले,
कामं
चाहे या भले ही।
निभालयन्ति स्म।
निभाते थे,
आधृतानि
आधारित,
आकलयन्ति स्म।
अनुमान करते थे,
उपकरणसम्भारान्
साधन सामग्री को।
संगृह्णन्ति स्म।
संग्रह करते थे,
प्रतिदाने
बदले में।
याचन्ते स्म।
मांगते थे,
अतिरिच्य।
अतिरिक्त।
पृष्ठ संख्या चौवन।
अभ्यासः। अभ्यास संख्या एक। एक पदेन उत्तरत। क।
कस्य राज्यस्य भागेषु गजधरः शब्दः प्रयुज्यते?
ख,
गजपरिमाणं कः धारयति?
ग,
कार्यसमाप्तौ वेतनानि अतिरिच्य गजधरेभ्यः किं प्रदीयते स्म?
घ।
के शिल्पिरूपेण न समादृताः भवन्ति?
अभ्यास संख्या दो। अधोलिखितानां प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। क,
तडागाः कुत्र निर्मीयन्ते स्म?
ख,
गजधराः कस्मिन् रूपे परिचिताः?
ग,
गजधराः किं कुर्वन्ति स्म?
घ।
के सम्माननीयाः?
अभ्यास संख्या तीन। रेखांकितानि पदानि आधृत्य प्रश्ननिर्माणं कुरुत।
आगे के वाक्यों में जिन जिन शब्दों को रेखांकित किया गया है, उन शब्दों से पूर्व रेखांकित शब्द का प्रयोग कर दिया जाएगा।
क,
रेखांकित सुरक्षा प्रबंधनस्य दायित्वं गजधराः निभालयन्ति स्म।
ख,
रेखांकित तेषां स्वामिनः असमर्थाः सन्ति।
ग,
कार्यसमाप्तौ रेखांकित वेतनानि अतिरिच्य सम्मानमपि प्राप्नुवन्ति।
घ।
रेखांकित गजधरः सुन्दरः शब्दः अस्ति। ङ। रेखांकित तडागाः संसारसागराः कथ्यन्ते।
अभ्यास संख्या चार। अधोलिखितेषु यथापेक्षितं सन्धिं सन्धिविच्छेदं वा कुरुत। क,
अद्य जमा अपि रिक्तस्थानम्।
ख,
रिक्तस्थानं जमा रिक्तस्थानं स्मरणार्थम्।
ग,
इति जमा अस्मिन् रिक्तस्थानम्।
घ।
रिक्तस्थानं जमा रिक्तस्थानम् एतेष्वेव।
ङ सहसा जमा एव रिक्तस्थानम। पृष्ठ संख्या पचपन।
अभ्यास संख्या पाँच। मंजूषातः समुचितानि पदानि चित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत।
मंजूषा के शब्द हैं रचयन्ति, गृहीत्वा, सहसा, जिज्ञासा, सह।
क,
छात्राः पुस्तकानि रिक्तस्थानं विद्यालयं गच्छन्ति।
ख,
मालाकाराः पुष्पैः मालाः रिक्तस्थानम्।
ग,
मम मनसि एका रिक्तस्थानं वर्तते।
घ।
रमेशः मित्रैः रिक्तस्थानं विद्यालयं गच्छति। ङ रिक्तस्थानं बालिका तत्र अहसत।
अभ्यास संख्या छ। पदनिर्माणं कुरुत। क,
जैसे क्री धातु में तुमुन प्रत्यय मिला करके कर्तुम पद का निर्माण होता है। इसी प्रकार आगे के कुछ शब्दों में पद आपको बताना है। ह्री जमा तुमुन, त्रि जमा तुमुन।
ख,
इसी प्रकार नम जमा क्त्वा, इनके योग से नत्वा पद का निर्माण होता है। आपको आगे के धातु और प्रत्ययों के आधार पर बनने वाले पदों को बताना है। गम जमा क्त्वा, त्यज जमा क्त्वा, भुज जमा क्त्वा।
ग।
आगे आने वाले शब्दों से, जिसमें कि उपसर्ग हैं, धातु हैं, प्रत्यय हैं, आपको पद बनाना है। जैसे उप उपसर्ग के साथ गम धातु के योग में ल्यप प्रत्यय लगने से उपगम्य पद बनता है।
आगे के उपसर्ग धातु और प्रत्यय हैं। सम उपसर्ग, पूज धातु और ल्यप प्रत्यय। आ उपसर्ग, नी धातु, ल्यप प्रत्यय। प्र उपसर्ग, दा धातु और ल्यप प्रत्यय। पृष्ठ संख्या छप्पन।
अभ्यास संख्या सात। कोष्ठकेषु दत्तेषु शब्देषु समुचितां विभक्तिं योजयित्वा रिक्तस्थानानि पूरयत।
यथा विद्यालयं परितः वृक्षाः सन्ति। यहाँ कोष्ठक में विद्यालय शब्द मात्र है। रिक्त स्थान में विद्यालयम, जो कि उनका विभक्ति रूप है, बना करके वाक्य बनाया गया, विद्यालयम परितः वृक्षाः सन्ति। इसी प्रकार आगे के वाक्यों में आपको रिक्त स्थान को भरना है।
क।
रिक्त स्थानम उभयतः ग्रामाः सन्ति। यहाँ कोष्ठक में ग्राम शब्द है।
ख।
रिक्तस्थानम सर्वतः अट्टालिकाः सन्ति। यहाँ कोष्ठक में नगर शब्द है।
ग।
धिक रिक्तस्थानम, यहाँ कोष्ठक में का पुरुष शब्द है। इसी प्रकार आगे के वाक्यों में भी आपको रिक्त स्थान भरना है। उदाहरण है, मृगाः मृगैः सह धावन्ति। यहाँ कोष्ठक में मृग शब्द है और इस मृग शब्द में विभक्ति का प्रयोग करके मृगैः रिक्त स्थान की जगह पर लिखा गया है और वाक्य बनता है, मृगाः मृगैः सह धावन्ति। आगे के वाक्य हैं,
क।
बालकाः रिक्तस्थानं सह पठन्ति। कोष्ठक में बालिका।
ख।
पुत्र रिक्तस्थानं सह आपणं गच्छति। कोष्ठक में पितृ।
ग।
शिशुः रिक्तस्थानं सह क्रीडति। कोष्ठक में मातृ।
पृष्ठ संख्या सतावन।
योग्यता विस्तारः।
अनुपम मिश्र, जल संरक्षण के पारंपरिक ज्ञान को समाज के सामने लाने का श्रेय जिन लोगों को है, श्री अनुपम मिश्र, जिनका जन्म 1948 में हुआ था, उनमें अग्रगण्य हैं। आज भी खरे हैं तालाब और राजस्थान की रजत बूंदें पानी पर उनकी बहुप्रशंसित पुस्तकें हैं।
भाषा विस्तारः। कारक।
सामान्य रूप से दो प्रकार की विभक्तियाँ होती हैं। एक, कारक विभक्ति, दूसरी उपपद विभक्ति। कारक चिन्हों के आधार पर जहाँ पदों का प्रयोग होता है, उसे कारक विभक्ति कहते हैं। किंतु किन्हीं विशेष पदों के कारण जहाँ कारक चिन्हों की उपेक्षा कर किसी विशेष विभक्ति का प्रयोग होता है, उसे उपपद विभक्ति कहते हैं। जैसे सर्वतः, अभितः, परितः, धिक आदि पदों के योग में द्वितीया विभक्ति होती है। उदाहरण,
क।
विद्यालयं परितः पुष्पाणि सन्ति।
ख।
धिक देशद्रोहिणम। सह साकम सार्धम समम के योग में तृतीया विभक्ति होती है। उदाहरण, जनकेन सह पुत्रः गतः।
क। ख।
दुर्जनेन समम सख्यम। नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा के योग में चतुर्थी विभक्ति प्रयुक्त होती है। उदाहरण के लिए, देशभक्ताय नमः।
क। ख।
नमः एतादृशेभ्यः शिल्पिभ्यः, जनेभ्यः स्वस्ति।
ग।
अलम शब्द के दो अर्थ हैं, पर्याप्त एवं मना करना। इसे हम वारण अर्थ में भी प्रयोग में लाते हैं। पर्याप्त के अर्थ में चतुर्थी विभक्ति होती है, जैसे देशद्रोहिणे अलम देशरक्षकाः। मना करने के अर्थ में तृतीया विभक्ति होती है, जैसे अलम विवादेन। विना के योग में द्वितीया, तृतीया एवं पंचमी विभक्तियाँ होती हैं, जैसे परिश्रमम परिश्रमेण परिश्रमाद् विना न गति।
निम्नलिखित क्रियाओं के एक वचन बनाने का प्रयास करें। आकलयन्ति, संगृह्णन्ति, प्रस्तुवन्ति। जिज्ञासा का अर्थ है जानने की इच्छा। इसी प्रकार के अन्य शब्द हैं पिपासा, जिग्मिषा, विवक्षा, बुभुक्षा। पृष्ठ संख्या अट्ठावन।
भाव विस्तारः।
अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे चारों तरफ़ ज्ञान एवं कौशल के विविध रूप दिखाई देते हैं। इसमें कुछ ज्ञान और कौशल फलते फूलते हैं और कई निरंतर क्षीण होते हैं। इसके कई उदाहरण हमारे सामने हैं। पानी का व्यवस्थापन, संरक्षण और खेतीबाड़ी का पारंपरिक तौर तरीका, शिल्प तथा कारीगरी का ज्ञान दुर्लभ और विलुप्त होने के कगार पर है। वहीं अभियांत्रिकी एवं संचार से संबंधित ज्ञान नए उभार पर हैं। दरअसल किस तरह का ज्ञान और कौशल आगे विकसित और प्रगुणित होगा और किस तरह का ज्ञान एवं कौशल पिछड़ेगा, विलुप्त होने के लिए विवश होगा, यह इस बात पर निर्भर करता है कि देश और समाज किस तरह के ज्ञान एवं कौशल के विकास में अपना भविष्य सुरक्षित एवं सुखमय मानता है।
परियोजना कार्यम।
आने वाली छुट्टियों में अपने आसपास के क्षेत्र के उन पारंपरिक ज्ञान एवं कौशलों का पता लगाएँ, जिनका स्थान समाज में अब निरंतर घट रहा है। उन्हें कोई उचित प्रोत्साहन नहीं मिल रहा है या वे विलुप्त होने के कगार पर हैं। उनकी एक सूची भी तैयार करें और उनके लिए प्रयुक्त होने वाले संस्कृत शब्द लिखें। अपने और अपने मित्रों द्वारा तैयार की गई अलग अलग सूचियों को सामने रखते हुए इन पारंपरिक कौशलों के विलुप्त होने के कारणों का पता लगाएँ।
Ruchira भाग तीन। अभी आप सुन रहे थे आठवीं कक्षा के लिए संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक प्रस्तुति C I E T N C E R T.